जोहार, नमस्कार। आप देख रहे हैं आपका अपना A D live. वायुमंडल में ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड होते हैं, साथ ही साथ जलवाष्प और धूल कण भी होते हैं। और इसको हम लोग जब से जीवन की शुरुआत करते हैं तब से हम लोग अपना शरीर में लेते हैं, लेकिन इसके बाद भी वह कण होते हैं जो हमारे शरीर में जाता है और हमारे लंग्स में फंस जाता है। मेरे पीछे आप एक देख सकते हैं, ये कोई डॉक्टर का क्लिनिक या चैम्बर नहीं है। उस संस्था का वह अभ्यास है, वह प्रैक्टिस है जो मानव समाज को बनाने के लिए, बचाने के लिए उन्होंने अपना घर में वह सिस्टम लगाया हुआ। या शरीर का वह भाग है जिसमें वह कण फंस जाता है। उस कण का नाम है सिलिकोसिस, उसका बीमारी का नाम है। झारखंड का इकोनॉमिक मिनरल बेस है, संगठित क्षेत्र और असंगठित क्षेत्र, जिसमें मिनरल खास करके आप बड़बिल जोडा, जहां पर आपको आयरन ओर मिलेगा। अगर आप इधर जाते हैं कोल्हान तरफ या संथाल परगना, तो वहाँ पर आपको अबरख है, बॉक्साइड है, लेकिन उसका बात बाद में करेंगे, पहले कोल्हान में आप आइए। सिलिकोसिस बीमारी का ट्रेस आज से 400 साल पहले हो चुका था, लेकिन सिलिकोसिस लड़ने वाले सिर्फ दो दशक से काम कर रहे हैं हमारे जमशेदपुर शहर में। वह बीमारी ऐसा है कि जिसका इलाज नहीं किया जा सकता है, और यह बीमारी का सबसे बड़ा कारण है कि डॉक्टर भी उसको सर्टिफिकेट में नहीं लिखते हैं कि सिलिकोसिस बीमारी है, क्योंकि जैसे डॉक्टर अगर सिलिकोसिस लिखेंगे तो सरकार को उसमें मुआवजा भी देना पड़ेगा। दूसरी चीज़ क्या है कि फैक्ट्री एक्ट में एक कानून में एक पॉइंट भी लिखा हुआ है कि सिलिकोसिस बीमारी होता है। यह बीमारी आपके घर में भी हो सकता है अगर आप साफ सफाई कर रहे हैं और उसकी कण आपके शरीर में जा सकता है। सोचिए कितना महत्वपूर्ण है, जो सूक्ष्म होता है कि जो आप नंगी आंख से देख नहीं सकते हैं। कोरोना का जीवाणु जब आया था तो मास्क लगा के उसको रोका जा सकता था, लेकिन इसमें जो काम कर रहे हैं उनका कहना है कि आप जितना भी मास्क लगा लीजिए वह रुक नहीं सकता, क्योंकि उतना सूक्ष्म होते हैं, इतना नैनो होते हैं। उस कंपनी में लेबर नहीं थे, सुपरवाइजर थे।
जो कि आज।
उन्होंने वहाँ खाली अपने केबिन में बैठते थे, केबिन में बैठ के खाली देखने जाते थे कि प्लांट ठीक से चल रहा है, लेबर ठीक से चल रहा है, और जब वह देखते देखते उसको भी सिलिकोसिस उनके लंग्स में फैल चुका है। जब उनको पता चला तब तक उनका शरीर इतना मजबूत नहीं था कि वह जा सके। ये संस्थाकार जी हैं जो इसमें काम कर रहे हैं और इसमें बात करते हैं कि झारखंड में इस इस जो आप काम कर रहे हैं इसमें आपको कौन-कौन सपोर्ट कर रहे हैं, गवर्नमेंट सपोर्ट कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, भारत में कौन-कौन संस्था आपके साथ है, कौन-कौन डॉक्टर टीम है, विदेश में इंटरनेशनल में इसके बारे में डिस्कशन होता है कि नहीं, जमशेदपुर में Tata steel corporate area, mines area है, क्या आपको इस विषय में कभी विषय में बताने के लिए आपको बुलाया गया, क्या आप कर रहे हैं तो आपको कभी धमकी मिलता है कि नहीं मिलता है, अनेक कारण है, इनसे पूछते हैं। बताइए सर।
देखिए, सिलिकोसिस एक ऐसी पेशागत बीमारी है, ये कोई छुआछूत या इन्फेक्शस डिजीज नहीं है। कोविड हो, टीबी हो, एच I V AIDS हो, ऐसी नहीं है। वो जहाँ धूल उत्सर्जन होता है, जैसा स्टोन क्रशिंग होता है स्टोन चीज बनाने के लिए।
थोड़ा आपको रोकते हैं, पहले ये चीज़ बताइए, सिलिकोसिस ये मेडिकल टर्म है, आपको कैसे जानकारी हुआ?
देखिए, मुझे ये जानकारी हुआ था, हम इमरजेंसी में एक ईटा भट्टा में स्कूल चलाते थे 75 में, वहाँ उन लोगों को होम्योपैथी दवाई देते थे। तो वहाँ बताया, एक मेडिसिन लिखा था, उसका नाम था साइलिसिया। और जो लोग उसी को साइलिसिया दिया जाता है, जो वर्कर लोग पत्थर तोड़ने का काम करता है, डस्ट उठता हो। तो ये कितना वैज्ञानिक है मैं कह नहीं सकता हूँ। सिलिकोसिस का नाम तब सुना।
नहीं, आप इसके लिए लड़ रहे हैं, आप अगर वैज्ञानिक है कह नहीं सकते हैं तो आप कैसे फाइट कीजिएगा?
हाँ, बत, बता रहा हूँ।
आपको अपना भी तो आत्मविश्वास होना चाहिए।
हाँ, नहीं बता रहा है। जब ये अखबार में आया, प्रभात खबर में पढ़े कि ऐसी बीमारी हुई, और मेरे पिताजी बताए कि सिलिकोसिस एक पेशागत बीमारी है, क्योंकि जो पिताजी का माने ग्रैंडफादर के एक फैक्ट्री कलकत्ता में भी था, जहाँ वहाँ मजदूर काम करते थे ग्लास फैक्ट्री में, तो उनका भी वो सिलिकोसिस हुआ करता था। तो उनसे हमको ये जानकारी मिली कि सिलिकोसिस एक पेशागत बीमारी है।
कुछ कुछ पेपर आपको मिला डॉक्यूमेंट की आप सिलिकोसिस ट्रेस कर सकते हैं? आपने पापा आपका बोला, आपने बोल दिया कि आपके पास कोई डॉक्यूमेंट मेडिकल सर्टिफिकेट है?
हाँ, नहीं नहीं वो नहीं वो डॉक्टर मेडिकल है उस अभी तो आपका गूगल में जाके आप सिलिकोसिस लिखने से हजारों डॉक्यूमेंट्स आपको मिल जाएंगे कि सिलिकोसिस होता है सिलिकॉन डाइऑक्साइड से। और ये सिलिकोसिस चिन्हित हुआ था 430 बीसी, माने बिफोर क्राइस्ट, आज से ढाई हज़ार साल लगभग पहले सिलिकोसिस चिन्हित किया गया था। वो डॉक्टर, ये हिपोक्रेट, ग्रीक डॉक्टर हिपोक्रेट्स ने किया था।
हम समझ गए आप सिलिकोसिस में काम कर रहे हैं।
और भी कोई संस्था उनको क्या क्या हेल्प मिलता है बताइए।
गूगल
देखिए, मजदूरों को जब काम करने जाते हैं उनको कोई जानकारी नहीं रहता है कि ये डस्ट से क्या असर पड़ने वाला है, क्योंकि वो लोग उस समय डस्ट पे काम, गमछा पहन के काम करता है। जब ब्रीदिंग ट्रबल होने लगता है, कुछ सीरियस हो जाता है तो काम छोड़ देता है। तो जैसे कुणाल अभी चार साल करने के बाद छोड़ दिया। कुणाल आठ दस घंटा में तीन चार घंटा काम करते थे ऑफिस में, बाकी समय वो फैक्ट्री में काम करते थे, सुपरवाइजरी का काम करते थे, लेबर का काम धाम देखते थे। और उसी क्रम में सिलिकोसिस से कॉन्ट्रैक्ट हो गया है, प्रग्रसित हो गया। अब सिलिकोसिस हम 2009 में एक मजदूरों को बोले, एक मजदूर, महिला मजदूर को बोले थे कि आप काम छोड़ दीजिए, आपका तकलीफ है। तो बोला, हमको पूछा था मजदूर, महिला मजदूर, क्या आप हमको सौ रुपया डेली रोजाना देंगे? हम बोला मैं तो दे नहीं सकता। तो काम करते रहा वो। वही वही महिला मजदूर 2012 में जब मेरा ट्वेंटी ट्वेंटी एट अप्रैल को आया था, देखिए कि खड़ा नहीं हो पा रही है। फिर उसके बाद हम लोग उसका एक्सरे करा के जांच कराए तो सिलिकोसिस कंफर्म हुआ था बेलूर ईएसआई हॉस्पिटल से। उसके बाद हम लोग गवर्नमेंट से ये ये करके एनएचआरसी के थ्रू दबाव डाले।
उसको आप मेहनत करके उसको मुआवजा दिलाए।
नहीं नहीं, वो तो मुआवजा नहीं बोलेंगे इसको। ये ये गवर्नमेंट मानवाधिकार आयोग जो पैसे सरकार को देने के लिए बाध्य करते हैं, आदेश देते हैं, वो है कि वो ह्यूमन राइट्स हुआ है। कार्य क्षेत्र में एक मजदूर का मानवाधिकार का उल्लंघन हुआ, इसलिए देने बोलता। और क्षतिपूर्ति तभी के जब उनका एम्प्लॉयर देंगे, कारखाना का मालिक जब उनका जो क्षतिपूर्ति किया है देंगे, क्योंकि ये चार पाँच लाख देने की बात हो रही है, लेकिन क्षतिपूर्ति का अगर हिसाब किया जाएगा तो वो पंद्रह बीस लाख होंगे, क्योंकि ये लेबर के पास कोई एम्प्लॉयर एम्प्लॉय रिलेशनशिप कोई नहीं है, प्रूफ नहीं, प्रूफ नहीं है। तो मेरा कहना है मजदूर को सचेत होने की आवश्यकता है, क्योंकि मजदूर स्वतः ये सेल्फ अपने से रोज क्या कर सकता है। वो तो बताया हमको कि तीन मास्क पहन लिया, कुणाल सिंह ने बताया, कुणाल कुमार सिंह ने, तो भी वो अभी सिलिकोसिस से ग्रसित है। जरूरी जिस बात की है, सरकार को रेगुलेट करना होगा कि इस ढंग का धूल उत्सर्जनकारी इकाई जो है, इससे बहाली जो है सारे रिकॉर्ड मेंटेन हो, इसका जो प्रदूषण का जांच हो, नियमित प्रदूषण का जांच हो, लेबर लोग का हेल्थ जांच हो, सर्वोपरि कारखाना के जो मशीन है उसमें जो ये जो रैमिंग मास इंडस्ट्रीज है, स्टोन क्रशर्स है, ये जो जो भी प्लांट्स है जहाँ पर सिलिकॉन डस्ट उत्सर्जन होता हो, वहाँ पर ही उसको फुल्ली मैकेनाइज्ड किया जाए, ऑटोमेटिक किया जाए। हाँ, ऑटोमेटिक है ताकि धूल उत्सर्जन ना हो। स्टोन देने से, क्रशर में स्टोन देने से, देने तक से लेकर के आपका आपका जो क्रशिंग, डिसइंटीग्रेटिंग, वाइब्रेटिंग, फिर जो मिलिंग, मिलिंग के बाद जो मिक्सिंग, मिक्सिंग के बाद जो पैकेजिंग, ये जो प्रोसेस है रैमिंग मास प्रोडक्शन का उस, उसको लागू ना करे।
जो है
एक दूसरी बात है, जहाँ जहाँ धूल उत्सर्जनकारी इकाई है उसको आप फुल्ली ऑटोमेटिक करें, लेबर लोग को रेस्पिरेटर्स दे, लेबर लोग को रेस्पिरेटर सिस्टम दे जहाँ ऑक्सीजन रहे, ऑक्सीजन लेके काम करे और उनको पौष्टिक आहार का व्यवस्था करे, कैंटीन सर्विस दे और लेबर को जो एम्प्लॉय ये सुनिश्चित करे कि जहाँ वो काम करेंगे फैक्ट्री मालिक या कंपनी वो उनको एम्प्लॉयमेंट का जो लेटर दे, उनका पीएफ कटे, उनका जो ईएसआई है, एम्प्लॉय स्टेट ईएसआई है, स्टेट इंश्योरेंस एक्ट 48 वो लागू हो और जो लोग ये होंगे, क्योंकि मैं बता देना चाहता हूँ, सिलि सिलिकोसिस एक बात बताता हूँ, सिलिकोसिस को वर्कमैन कंपेंसेशन एक्ट माने एम्प्लॉय कंपेंसेशन एक्ट 1923 के तहत माना जाता है कि वो कार्य क्षेत्र में घायल हुआ है।
हम समझ गए अब आपका
इसीलिए घायल के प्रतिशत कितना वो लंग डिसेबल्ड हुआ है, कितना प्रतिशत फेफड़ा खराब हुआ है, उसके अनुसार आपको ये क्षतिपूर्ति देने का प्रावधान है। यहाँ कुछ नहीं। गुजरात हाई कोर्ट का रिपोर्ट है कि एक भी सिलिकोसिस पेशेंट अगर 10 परसेंट भी ग्रसित है, सिलिको सिलिकोसिस से ग्रसित है तो उनका पूरा पैसा देना होगा। इसलिए क्योंकि ये प्रोग्रेसिव डिजीज़ है, आज 10 परसेंट है, तीन साल में वो हंड्रेड परसेंट में तब्दील हो जाएगा। ये ये प्रावधान है, तो सरकार को ये लागू कराना होगा। दूसरी बात, राज्य सरकार ने जो अभी ये नीति बनाया है, पुनर्वास के लिए जो नीति बनाया है, आदेश मानवाधिकार आयोग के आदेश पर, हमारे जो संस्था की जो पहल और मानवाधिकार का आदेश पर बनी है, लेकिन उससे पेंशन का प्रावधान नहीं है। तो जो ये सिलिकोसिस से मरने वाले मजदूर औसतन तैंतीस साल उम्र में मर जाते हैं, तो उनके बच्चा का पढ़ाई लिखाई परवरिश से कैसे होगा? इसीलिए सरकार को इस बिंदु पर भी ध्यान देने की आवश्यकता है।
सिलिकोसिस इसका प्रक्रिया इतना कठिन है कि पहला बात कि यहाँ डॉक्टर कितना है, सिलिकोसिस शब्द को जानने वाले कितने जन डॉक्टर?
डॉक्टर है, ऐसी बात नहीं।
ये ट्रेस कैसे होता है?
देखिए मैं आपको बताता हूँ, ये तो देखिए मैं हाँ
नहीं नहीं शॉर्ट शॉर्ट नहीं नहीं पहले मेरा बात सुनिए। हम जो सिलिकोसिस जैसे बुखार गया, सर्दी हो गया, हमने बहुत डॉक्टर के पास चल गया, क्या कोशिश हुआ, इसको जानने वाले, इसको डायग्नोसिस करने वाले कितने जन है शहर में बताइए?
जमशेदपुर में आठ दस डॉक्टर है। हाँ अच्छा,
अच्छा, सरकारी डॉक्टर कौन है जो इसमें लिख सकते हैं सिलिकोसिस हुआ?
को सभी डॉक्टर लिख फैक्ट्री ये प्रावधान है, चिकित्सक डायग्नोसिस
नहीं, जब जब सब लिख सकते हैं तो मुआवजा भी आसानी से मिल जाना चाहिए जो सरकार का है।
नहीं। देखिए सवाल है मुआवजा कौन देगा, क्षति जो किया वो मुआवजा देगा।
ठीक, वो टेक्निकल चीज। देखिए समझिए, सिलिकोसिस वह बीमारी है जो इसका और बढ़ने के कारण या टीबी में परिवर्तित हो जाती है। टीबी जैसे आएगा तो वह घर में भी व्यक्ति रहेगा तो अपने साथ संक्रमित कर सकता है।
वहाँ पर है
लेबर को ही नहीं इफेक्टेड होते, उस सराउंडिंग एरिया में कम से कम पाँच से दस किलोमीटर जो भी होता है उनको भी प्रॉब्लम होता है। तो सिलिकोसिस सिर्फ लेबर के लिए नहीं है, आपको पॉल्यूशन और आने वाले समय का आधुनिक बीमारी जो बहुत ही खतरनाक है, जिसका इलाज नहीं है और आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। संस्था उसमें काम करती है, संस्था से आप संपर्क कर सकते हैं, संस्था का ब्रांच कहाँ कहाँ है, किस प्रकार काम करती है, इनसे पूछ सकते हैं। अपनी संस्था का बताइए, कोई अगर सिलिकोसिस हमारे व्यूअर से आपके पास आते हैं तो कैसे करके आपसे कांटेक्ट करेंगे?
तो वो लोग जानते हैं, ऐसे लोगों को पता चल जाता है कैसे। देखिए जो कुणाल कुमार,
आप अपना एड्रेस बताइए, क्योंकि आपको जो जानते आ जाएंगे, जो विदेश में है या कोई पंजाब में, हरियाणा में, बॉम्बे में, वो कैसे आएंगे?
अच्छा अच्छा, हमारा संस्था का नाम है occupational safety and health association of Jharkhand.
जो फ़ोन नंबर है eight zero nine two two eight double seven four nine और ईमेल है reach R E A C H rich Osage at Gmail dot com. मैं एक बात और बोलना चाहता हूँ कि ये जो शहर है, ये डस्ट प्रोन सिटी है, लेकिन एम जी एम अस्पताल में आपका चेस्ट मेडिसिन का कोई विभाग नहीं है। यहाँ इतना कारखाना है लेकिन पेशागत बीमारियों के लिए कोई विभाग नहीं है।
टीएमएच में है? टीएमएच में?
टी में टी एम एच में तो एक चेस्ट का विभाग है, टाटा मेन हॉस्पिटल में है, लेकिन वो तो आपका ये हॉस्पिटल हुआ, प्राइवेट हॉस्पिटल हुआ, चेस्ट का डॉक्टर्स वहाँ है।
हाँ।
ऐसी बात नहीं कि एम जी एम में चेस्ट का डॉक्टर नहीं है, लेकिन कोई विभाग नहीं है, कोई विभाग नहीं है। और सबसे बड़ी बात है, यहाँ जो आदित्यपुर इंडस्ट्रियल बेल्ट का जो ई एस आई का है, अधिकांश लेबर का तो ई एस आई में निबंधित नहीं है, ई एस आई हॉस्पिटल तो है।
ठीक ठीक, समझ गए। कंबोडिया वह देश है जहाँ पर युद्ध का समय बच्चे को आगे रखा जाता था, क्योंकि क्योंकि लैंड माइंस बिछा बिछा रहता था कि वहाँ स्टेप देने से लैंड माइन ब्लास्ट हो जाता था। तो सैनिक लोग क्या करते थे कि वहाँ के बच्चे को अडॉप्ट करते थे, किडनैप करके उसको आगे लेके जाते थे और जैसे लैंड माइन जाता था तो बच्चे ब्लास्ट होता था, बच्चे मर जाते थे। सेम चीज़ झारखंड औद्योगिक नगरी में भी सेम हो जा रहा है। लेबर को बुलाया जाता है, काम करवाया जाता है, प्रॉफिट कमाया जाता है, क्योंकि सिलिकोसिस वह मिनरल का वह पार्ट है जो इंडस्ट्रियल जितने भी कच्चा माल है सब में ज़रूरत है, चाहे वह विद्युत इंडस्ट्री हो, चाहे स्टील इंडस्ट्री हो, चाहे सीमेंट इंडस्ट्री हो, सभी को उतना पार्टिकल में उसको धूल कण को वह पार्ट्स को पीसना पड़ता है। इसके कारण वह धूल कण जो अदृश्य धूल कण है हमारे शरीर में काम, क्योंकि क्योंकि लैंड माइंस बिछा बिछा रहता था कि वहाँ स्टेप देने से लैंड माइन ब्लास्ट हो जाता था।
क्यों करता?
तो सैनिक लोग क्या करते थे कि वहाँ के बच्चे को अडॉप्ट करते थे, किडनैप करके उसको आगे लेके जाते थे और जैसे लैंड माइन जाता था तो बच्चे ब्लास्ट होता था, बच्चे मर जाते थे। सेम चीज़ झारखंड औद्योगिक नगरी में भी सेम हो जा रहा है। लेबर को बुलाया जाता है, काम करवाया जाता है, प्रॉफिट कमाया जाता है, क्योंकि सिलिकोसिस वह मिनरल का वह पार्ट है जो इंडस्ट्रियल जितने भी कच्चा माल है सब में ज़रूरत है, चाहे वह विद्युत इंडस्ट्री हो, चाहे स्टील इंडस्ट्री हो, चाहे सीमेंट इंडस्ट्री हो, सभी को उतना पार्टिकल में उसको धूल कण को वह पार्ट्स को पीसना पड़ता है। इसके कारण वह धूल कण जो अदृश्य धूल कण है हमारे शरीर में काम करता। और यह संस्था सिर्फ भारत में एक दो करने से नहीं होगा, जमशेदपुर में कम से कम ऐसे व्यक्ति और ऐसे संस्था सौ ठो चाहिए कि जिसका अवेयरनेस का सबसे पहले ज़रूरत है और इसका इलाज नहीं है। और सबसे बड़ी बात है कि जो जो कंपनी है वो आधुनिकीकरण नहीं करती है, सबसे बड़ा, क्योंकि उसका धूल कण लेबर के साथ साथ हो सकता है कि उस मालिक को भी सिलिकोसिस होता होगा, लेकिन मालिक इसमें ध्यान नहीं देता, हो सकता मालिक वह फैक्ट्री में नहीं जाता, सब काम लेबर से करवा रहा है, लेकिन वह बीमारी जो आस्ते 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 पूरा झारखंड के लेबर क्लास को ग्रसित होते जा रहा है। चैनल का इंटरव्यू लेने का मतलब सिर्फ एक है कि आप सिलिकोस को, सिलिकोसिस बीमारी को समझिए, सिलिकोसिस का कैसे रोकथाम करेंगे और प्रदूषण से आपको सजग रहने की अति आवश्यक है। A D live का वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। A D live की पूरी टीम की ओर से सभी को धन्यवाद।